Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? जब आप किसी पे इतना अच्छा मेकअप किया हुआ देखते हो तो आप ये ज़रूर समझो कि गाइस उसके पीछे बहुत सारी मेहनत होती है, स्किन केयर पे, हेयर केयर पे, बॉडी केयर पे, तब जाके जब आप मेकअप करते हो तो वो निकल के बाहर आता है। आज के वीडियो में आप लोग साथ शेयर करूँगी अपनी skin, hair and body care routine. मैं प्रोडक्ट्स यूज़ करूँगी गुड वाइब्स के। One of my favourite brand है। जब से ये ब्रांड लॉन्च हुआ है तब से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ एंड बहुत अच्छी तरह से मुझे सूट भी कर रहा है। Coupon Code आपको बिल्कुल स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा होगा, आपको 35% ऑफ मिलेगा अगर आप ये वाला Coupon Code अप्लाई करोगे। तो चलो फिर वीडियो को फटाफट से हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ना गाइज हेयर केयर की बात करते हैं। शैम्पू, कंडीशनर, ऑयलिंग हम सब करते हैं, वो आपको हफ्ते में दो बार करना ही करना चाहिए। साथ में ना गाइज वीकली आपको एक बार ना हेयर मास्क ज़रूर यूज़ करना चाहिए। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का अनियन हेयर मास्क। ये एक तो आपके बालों की ग्रोथ होने में आपको हेल्प करेगा, हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा। एंड गाइज ये अनियन हेयर मास्क है ना, तो अनियन आपके बालों की ग्रोथ में आपको हेल्प करता है, ये आपको खुद भी पता है। बट खुद घर पे अनियन के साथ हेयर मास्क लगाना वो बहुत एक लंबा चौड़ा वाला एक स्टेप्स हो जाते हैं, प्रोसेस हो जाता है, तो कन्वीनियंट हो जाता है कि आपके पास अगर you know hair mask सामने पड़ा हो तो आप लगा ही सकते हो एटलीस्ट, है ना। बालों को बस थोड़ा सा गीला करना होता है, हेयर मास्क लगा लो एंड बाद में आप पानी के साथ वॉश कर लो, ठीक है। तो वीकली रूटीन आपने ये वाली ज़रूर रखनी है अपनी, तो आप देखोगे आपके बालों की टेक्सचर में आपको बहुत इंप्रूवमेंट दिखेगी। अब करते हैं थोड़ी सी एक स्किन केयर रूटीन। सबसे पहले मैं यहाँ पे गुड वाइब्स का पपाया फेस वॉश यूज़ करिए, फोमिंग वाला फेस वॉश है। अभी मैंने आपको पहले वो क्लिप दिखाई ना, उसमें आपको दूसरा वेरिएंट भी मिल जाएगा, मतलब simple gel based face washes. तो ये जो फोमिंग वाले फेस वॉशेज है ना, इनकी भी एक अलग ही एक you know importance होती है। ये जो इसके आगे जो इनबिल्ट ब्रश होता है ना गाइस, ये आपकी स्किन को बहुत अच्छी तरह से क्लीन कर देता है। जितने भी पोर्स अगर आपके क्लॉग्ड होते हैं उसको अनक्लॉग करता है। और ऑयली स्किन वालों के लिए फोमिंग वाले जो फेस वॉशेज होते हैं बहुत अच्छी तरह से काम करते हैं। और ये जो पपाया वाले आपके पिगमेंटेशन को रिमूव करने में, डार्क स्पॉट्स को लाइटन अप करने में आपको हेल्प करता है। एंड जब आप डेली बेसिस पे हम स्क्रबिंग नहीं कर सकते, लेकिन जब हम ऐसे सिलिकॉन बेस्ड वाले ब्रशेज यूज़ करते हैं ना, मतलब फेस वॉश के लिए, तो आपकी साथ साथ में डेड स्किन सेल्स भी हट जाते हैं, स्किन की एक क्लीन हो जाती है स्किन। फेस वॉश करने के बाद गाइज आपको स्क्रब यूज़ करना है। मैं यहाँ पे गुड वाइब्स का पपाया स्क्रब यूज़ कर रही हूँ। स्क्रबिंग आप हफ्ते में दो बार आपको स्क्रबिंग ज़रूर करनी चाहिए, मैं ज़रूर करती हूँ, मतलब हफ्ते में दो बार स्क्रबिंग डेड स्किन सेल्स हटाने में आपको हेल्प करता है। जितने भी आपके अगर वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स हैं, आप उसको रिमूव करने में हेल्प करता है। वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स है ना, तो उससे पहले आप स्टीम कर लिया करो। स्टीम करके उसके बाद आप स्क्रबिंग करो, फिर आप देखो आपकी स्किन एकदम क्लीन हो जाएगी, पोर्स भी आपके अनक्लॉग होकर एकदम क्लीन हो जाएंगे। एंड ये जो स्क्रब है ना, मैं अपनी पूरी बॉडी पे यूज़ करती हूँ। हाँ जी, अपने हैंड्स पे, बैक पे, गले पे, नेक पे, ताकि वहाँ पे जो जहाँ पे नेक का आपका फोल्ड होता है ना, वहाँ पे आपको हल्की हल्की सी ना डार्कनेस हो जाती होती है। यार हम ब्लाउजेस डालते हैं, साड़ीज़ वगैरह डालते हैं, लहंगा चोली डालते हैं, डीप नेक होता है, तो क्लीनलीनेस मेंटेन रहती है। अगर ब्लैक ब्लैक होगा, गंदगी वहाँ पे जमी रहेगी। ब्लैक होना अलग चीज़ होता है, गंदगी जमी होनी अलग चीज़ होती है। आपको वहाँ पे डर्ट को एक्यूमुलेट नहीं होने देना। स्क्रबिंग करने से क्या होता है कि आपकी डर्ट एक्यूमुलेट हो जाती है, फिर एक अलग सी ना डेड स्किन सी लेयर बन जाती है, तो उसको आप क्लीन करते रहा करो स्क्रबिंग करके। पील ऑफ मास्क ये मैं हफ्ते में एक बार करती हूँ, जस्ट वीकली आपको वंस करना है। इसकी मैंने एक ना अलग से वीडियो शेयर की थी आप लोगों के साथ। पहले मैंने स्टीमिंग की थी, उसके बाद मैंने स्क्रबिंग की थी, उसके बाद गाइज मैंने पील ऑफ मास्क यूज़ किया था। अभी अभी मैंने वीडियो आप लोग के साथ शेयर की थी कुछ दिन पहले, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। वो आपको हेल्प करेगी आपके white heads and black heads remove करने में। यहाँ पे मैंने गुड वाइब्स का papaya peel off mask use किया। आपको इसमें बहुत सारे वेरिएंट मिल जाएंगे, टी ट्री मिल जाएगा, पॉमीग्रेनेट मिल जाएगा, गोल्ड मिल जाएगा, गोल्ड पील ऑफ मास्क मिल जाएगा, चारकोल पील ऑफ मास्क मिल जाएगा। इसको रिमूव करना जो प्रोसेस होता है ना, देखने में आपको लगता है कि हाय कितना पेन हो रहा होगा, बिल्कुल भी पेन नहीं होता। बस मेक श्योर कि आपका वो कम्प्लीटली ड्राई हो जाए। मैं तो हीटर चला के एकदम सामने बैठ जाती हूँ, उससे क्या होता है ना, एकदम अच्छी तरह से आपकी गंदगी निकल जाती है। वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स, छोटे छोटे रोएं जैसे जो बाल होते हैं एकदम निकल जाते हैं, स्किन एकदम स्मूथ हो जाती है और शाइन आ जाती है स्किन के ऊपर। उसके बाद जब कोई मेकअप लुक करो ना तो बहुत अच्छा एंड फ्लॉलेस दिखता है, आपकी स्किन शाइन करती है। अगर आप अच्छा स्किन केयर ही नहीं करोगे तो जितना मर्जी आप ब्रांडेड मेकअप यूज़ कर लो, आपको you know आपको वो रिजल्ट ही नहीं दिखेगा। एंड गुड वाइब्स के जो प्रोडक्ट्स हैं ना गाइज, इनमें पैराबेंस नहीं होता, सल्फेट्स नहीं होता, कोई भी Animal Testing नहीं है, वीगन प्रोडक्ट्स होते हैं, तो आप इनको ज़रूर ट्राई करो, अफोर्डेबल है तो या रिजल्ट बेस्ट होता है। ये जो पील ऑफ मास्क है ना, I could see कि इसके अंदर you know थोड़ा सा यहाँ पे ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स जो भी होते हैं ना, वो छोटे छोटे से निकले। I know ये कैमरे के ऊपर कैप्चर नहीं होंगे, बट uh, निकला है, मतलब यहाँ से ना गंद वंद सा निकल जाता पूरा स्किन में से। तो या ये आप ज़रूर ट्राई करो पील ऑफ मास्क को हफ्ते में एक बार। उसके बाद आपने क्या करना है, जस्ट पानी के साथ अपने फेस को वॉश कर लो, फेस वॉश नहीं यूज़ करना, पानी के साथ फेस को वॉश कर लो। फिर बारी आती है सिंपल जो आप स्किन केयर रूटीन अपनी करते हो, टोनर अप्लाई करना है। यहाँ पे मैं गुड वाइब्स का विटामिन सी टोनर अप्लाई करूँ। इसमें भी आपको बहुत सारे टोनर्स में वेरिएंट मिल जाएंगे, आप अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हो। Green tea, tea tree, rose वाला, रोज़ हिप वाला। यहाँ पे मैं विटामिन सी टोनर यूज़ करूँ। विटामिन सी आपको पिगमेंटेशन रिमूव करने में हेल्प करेगा। फिर मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी गुड वाइब्स का विटामिन सी सीरम। सीरम में भी गाइज आपको बहुत सारे वेरिएंट्स मिल जाएंगे। आप जाके गुड वाइब्स की आ, थोड़ा सा पेज जाके ओपन करोगे ना पर्पल डॉट कॉम पे, तो आपको आपकी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट्स यूज़ करो, मैं आपको ये बोलूँगी, ठीक है, क्योंकि उससे क्या होगा कि आपको आ, अच्छा बेनिफिट मिलेगा आपको। अब आप ऑयली स्किन वाले हो, अगर आप ड्राई स्किन के प्रोडक्ट्स यूज़ करोगे तो आपको रिजल्ट ही नहीं समझ में आएगा। इसलिए यहाँ पे मैं गुड वाइब्स की age defying night gel use कर रही हूँ। Oh my god, this gel is so good, इतनी हाइड्रेटिंग जेल है ना। अच्छा बताओ, इतनी हाइड्रेशन हमारी स्किन को क्यों चाहिए होती है? क्योंकि गाइस जहाँ पे अगर आप अपनी स्किन को रूखा सूखा रखना शुरू कर दोगे ना, आपकी स्किन बहुत जल्दी एज करनी शुरू कर देगी, ठीक है। जैसे हम कैसे गमले की मिट्टी होती है, गमले की मिट्टी में अगर हम पानी नहीं डालेंगे कैसे रूखी सूखी सो जाती है, उसमें दरारें पड़ जाती है, उसमें क्रैक्स पड़ जाते हैं मिट्टी में, है ना। जैसे आप उसमें पानी डालते हो कैसे वो Hydrated सी, नरिश्ड सी, मॉइस्ट सी हो जाती है।
ठीक है, बिल्कुल आपकी स्किन भी वैसी ही है। आप अपनी स्किन को Hydrated रखोगे ना तो यंग रहेगी काफ़ी समय तक, आपकी जल्दी एज आपकी जो होती है ना वो थोड़ी सी आपकी नहीं लगेगी आपकी स्किन। ठीक है, अब मैं थर्टी थ्री ईयर्स की हूँ लेकिन स्किन की केयर करती हूँ तो अच्छी तरह से स्किन Hydrated सी दिखती है। गुड वाइब्स के यहाँ पे आपको बहुत सारी क्रीम्स मिल जाएंगी, नाइट क्रीम, डे क्रीम, आपको जितनी क्रीम्स चाहिए गुड वाइब्स में मिल जाएंगी, अलग अलग इंग्रेडिएंट्स वाली मिल जाएंगी, ड्राई स्किन वाली, ऑयली स्किन वाली, कॉम्बिनेशन स्किन वाली, तो अपनी नीड के अकॉर्डिंग आप यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे गुड वाइब्स की सैफरन क्रीम यूज़ की थी डे वाली। अब बारी आती है गाइस गुड वाइब्स की प्लम्पिंग लिप बाम लगाने की, बीट रूट वाली। ये नया लॉन्च प्रोडक्ट है ब्रांड का। वैसे गुड वाइब्स में बहुत सारे लिप बाम्स हैं but this is quite different क्योंकि बीट रूट होता है ना वो थोड़ी सी पिगमेंटेशन को रिमूव करने में आपको हेल्प करता है। जैसे लिप्स के ऊपर अगर आपको पिगमेंटेशन है, थोड़ा सा आप इसको वार्म अप कर लो क्योंकि ठंड की वजह से थोड़ी सी वो हो जाती है ना क्रीम्स, लिप बाम्स वगैरह। वार्म अप कर लो अपने फिंगर्स के साथ, उसके बाद आप देखो जरा पिगमेंटेशन भी बहुत अच्छी है एंड Moisturizing बहुत है। चीक्स आप मेरे देख रहे हो, अब आप जब मैं इसको अप्लाई कर लूँगी ना उसके बाद आप मेरे चीक्स देखना एकदम Hydrated एंड रोज़ी पिंक सा कलर भी आता है इसके साथ। आप इस कलर को बिल्ड भी कर सकते हो। जैसे कई बार लड़कियां लगाती है ना बहुत रोज़ी पिंक सा उनका लिप चीक्स वगैरह लगते हैं, वो कोई ग्लॉस वगैरह भी लगा लेती है। जैसे मैंने अपनी लास्ट टू लास्ट वीडियो में किसी में ग्लॉस अप्लाई किया था, तो ग्लॉसेस तो थोड़े से प्राइसी हो जाते हैं, ग्लॉसेस की कैटेगरी मेकअप में आ जाती है। डेली बेसिस पे अगर आपको मेकअप नहीं करना तो यार अपनी ऐसी टिंटेड वाली लिप बाम ले लो, चीक्स पे भी लगा लो, नोज़ पे भी लगा लो, लिप्स पे भी लगा लो एंड या पिंकी ग्लो आएगा और साथ साथ में आपकी जो चीक्स हैं वो हमेशा Hydrated रहेंगे। तो या उसके बाद गाइस हैंड क्रीम को आप नहीं भूल सकती। गुड वाइब्स की डमास्क रोज़ वाली हैंड क्रीम है, ये बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेटिंग हैंड क्रीम है। हैंड क्रीम्स नहीं आपको ट्राई करनी तो आप ये बॉडी बटर्स ट्राई कर सकते हो, मतलब बॉडी लोशंस ट्राई कर सकते हो। ये शिया बॉडी लोशन था, बट मेरे पास यहाँ पे एक और ब्राइटनिंग बॉडी लोशन है कॉफ़ी वाला, ये मैं अभी यूज़ करूँगी करंटली। गुड वाइब्स में बहुत सारे बॉडी लोशन है, बहुत सारे, मतलब आपको क्या चाहिए, कौन सा इंग्रेडिएंट आपको चाहिए, आप मुंह से बोलो उतने आपको बॉडी लोशंस मिल जाएंगे। तो आपको पूरी आप अपनी skin, hair, body care, by the way इनमें आपको शैम्पू, कंडीशनर, हेयर ऑयल जो मैंने आज की वीडियो में नहीं इंक्लूड किया, आपको बहुत अच्छी रेंज आपको मिल जाएगी गुड वाइब्स में। तो आप इनका अनियन शैम्पू ट्राई कर सकते हो, आप इनका अनियन वाला रो वो ट्राई कर सकते हो, ऑयल ट्राई कर सकते हो गुड वाइब्स का। गुड वाइब्स के गाइज आपको मेकअप रिमूविंग जो क्लेंजिंग मिल्क आता है ना वो भी बहुत अच्छी है। मैं वैसे ही आपको अपनी तरफ से अब बता रही हूँ, तो इस वजह से आप बहुत कुछ है रेंज में आप ट्राई कर सकते हो। हाथ देख रहे हो आप, मेरे हाथों को भी हाइड्रेट रखना, खूबसूरत रखना ज़रूरी है, क्योंकि हाथों पे ही तो इतनी भर भर के चूड़ियाँ डालते हैं, रिंग्स डालते हैं, नेल्स लगाते हैं। अगर वो अगर आपके हाथ ही रूखे सूखे ड्राई डिहाइड्रेटेड से लगेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। ठीक है, तो यही थी आज की वीडियो। बहुत क्विक में मैंने आपको जल्दी जल्दी अपनी one brand skin care routine दिखाई, skin, hair care and body care routine दिखाई। गुड वाइब्स के प्रोडक्ट्स अगर आप बाय करते हो ना तो मेरा वाला Coupon Code आप यूज़ कर लेना, तो आपको थर्टी फाइव परसेंट का ऑफ मिलेगा।
एंड सारे प्रोडक्ट्स के परचेज लिंक्स मैंने आपको डाल दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बाय द वे ये जो ब्राइडल लुक आप देख रहे हो ना मेरे अभी साथ में जो क्लिप चल रही है इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर अपलोडेड है, नहीं देखी तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर करना है, चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye, love you.